नमस्ते friends, welcome to our channel cooking with Shivanjali. आज हम देखेंगे डोसे का अंदर का मसाला। उससे पहले मेरे चैनल को लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी दबाना। डोसे का मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ दो बॉईल पोटैटो को मैश करके लिया है। फिर लेंगे कड़ी पत्ता, धनिया कट करके लिया है और हरी मिर्च मैंने क्रश करके ली है और कैबेज कट करके लिया है। हम यहाँ कांदा लहसुन यूज़ नहीं करेंगे। तो मैंने कढ़ाई में तेल गरम करके उसमें राई और जीरा का तड़का दिया है। ये दोनों अच्छे से तेल में पक जाने के बाद हम डालेंगे इसमें कड़ी पत्ता और धनिया। फिर डालेंगे हम कट किया हुआ पत्ता गोभी। इसको मैंने मीडियम साइज़ में कट किया है और इसको अच्छे से तेल में फ्राई करना तो ये थोड़ा क्रंची रहे, रहता है। उसका क्रंच हमको रखना है, इसलिए उसको थोड़ा बड़े गैस पे अच्छे से सेकना है। हम यहाँ कांदा नहीं यूज़ कर रहे, उसके बदले हम यहाँ पत्ता गोभी यूज़ कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा टेस्ट में लगता है। और इस पोटैटो के मसाले के बाद हम देखेंगे South Indian sambar. फिर मैंने इसमें डाला है क्रश की हुई हरी मिर्च। आप अपने टेस्ट अनुसार तीखा जितना आप खाते हो उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ मैंने चार से पाँच तीखी वाली हरी मिर्च क्रश करके ली है। उसको भी अच्छे तरह से तेल में फ्राई करेंगे। और फिर हम इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी मैंने एक चम्मच लिया है। हल्दी को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद उसमें डालेंगे हम बॉईल पोटैटो जो हमने मैश करके लिया है। यहाँ पोटैटो को मैश करके ही लेना, क्योंकि हमको ये स्टफ़ करना है डोसे के अंदर, तो ये थोड़ा अच्छे से स्मूथ होना चाहिए, उसके पीस नहीं होने चाहिए। और अगर एक आध दूसरा पीस होता है बड़ा, वो भी स्पून से छोटा कर लेना।
इसको अच्छे से मिलाना और जितने भी बड़े बड़े पीस लग रहे हैं वो थोड़े थोड़े स्पून से ही कट कर लेना। यह सब्ज़ी हम डोसे के साथ तो खा ही सकते हैं, ये हम रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं। फिर मैंने यहाँ हमारे टेस्ट अनुसार नमक ऐड किया है। नमक फिर अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम अब दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे। अगर चाहते हो तो इस टाइम आप थोड़ा आधा कप जितना पानी ऐड कर सकते हैं इसमें। इस टाइम गैस बहुत स्लो रखना, नहीं तो नीचे से जल जाएगा, क्योंकि इसमें मैंने पानी ऐड नहीं किया है। आपको चाहिए तो आप थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। फिर एक बार उसको ऊपर नीचे अच्छे से करेंगे मिक्स और बस यह हमारा डोसे का मसाला रेडी है। अब हम देखेंगे sambar. sambar बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है बॉईल पोटैटो, कट करके लिया है। फिर लिया है मैंने धनिया, टमाटो और कड़ी लीव्स, कड़ी पत्ता, और मैंने लिया है तुअर दाल बॉईल की हुई। तुअर दाल बॉईल करते समय ही मैंने उसमें आधा चम्मच हींग और आधा चम्मच मैंने हल्दी उसमें डाली थी। मैंने पतीले में तेल गरम करके जीरा और राई का तड़का देके उसमें कड़ी पत्ता और धनिया का धनिया तड़का दिया है, धनिया का। फिर मैंने उसमें डाला है बॉईल पोटैटो। आप यहाँ पे सरगवा भी ले सकते हैं, ड्रम स्टिक, और जो लाल भोपला आता है उस उसका भी पीस आप ले सकते हैं यहाँ पे। और फिर इसमें डाला है मैंने टमाटो। यहाँ sambar भी हम विदाउट विदाउट कांदा, विदाउट लहसुन का बना रहे हैं। इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ ये श्रीजी sambar मसाला। आप कोई भी sambar मसाला यूज़ कर सकते हैं। और ये बिल्कुल भी नहीं लगता है कि इसमें कांदा और लहसुन ऐड नहीं किया है। इसकी टेस्ट असली sambar के जैसी ही लगती है और ये बहुत इजी तरीका है sambar बनाने का। फिर मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच हल्दी और तीन चम्मच लाल तीखा पाउडर।
लाल मिर्च पाउडर मैंने ऐड करने के बाद इसमें एक चम्मच गरम मसाला ऐड किया है और ये श्रीजी sambar masala powder मैंने यहाँ दो चम्मच ऐड किया है। आप यहाँ दो से तीन भी कर सकते हैं, ढाई स्पून भी ले सकते हैं, मेरा चम्मच छोटा है। और इसको अच्छे से तेल में फ्राई करने के बाद फिर हम डालेंगे ऊपर से बॉईल की हुई तुअर दाल। तुअर दाल में ही मैंने हींग और थोड़ा हल्दी बॉईल करते टाइम ही डाला है, तो मैंने यहाँ हींग फिर से तेल में नहीं डाली। फिर हम थोड़ा पानी अपने हिसाब से उसको पानी की क्वांटिटी लेनी है। मैंने एक गिलास जितना पानी लिया है और हम डालेंगे टेस्ट अनुसार नमक और इसको अच्छे से हिला के इसमें एक उबाल लाने देंगे। ये हो गई हमारी sambar. मेरा चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना।